प्रिंस को मुक्ति मिल जाएगी प्रिंस चले जाएंगे हमेशा के लिए बट अभी विंग प्रिंस को खोने के लिए तयार नहीं था उसे बताने कि वो तयार कब होगा बट अद्लिस अभी तो नहीं इतनी जल्दी तो नहीं तो उसने प्रिंस से रिक्वेस्ट किया कि वो कुछ टाइम बाद जाएगा तो प्रिंस ने भी उसे कहा कि वो जब जाए जा सकता है कोई जलबाजी नहीं है अब एक दिन जब विंग अपने रूम पे बैट के पेंटिंग कर रहा था तब प्रिंस ने कहा विंग गेट पे कोई आया है ये सुनके विंग शॉक्ट हो गया वो क्यूरियस भी हो गया उसने कहा कौन आया है ये बलके विंग सोच रहा था कि वो इतने टाइम से यहां पर है अभी तक कोई भी यहां पर आया नहीं है दिन अचनक से यहां पर कौन आ गया है प्रिंस ने कहा मैं शूर नहीं हूँ कोई बाहर वेट कर रहा है यह सुनके विंग और भी शॉक्ट हो गया उसे बहुत ही स्ट्रेंज लगा सबसे स्ट्रेंज बात यह था कि प्रिंस के वोईस में कोई वॉरी नहीं था जैसे कि वो इंस नावी तक कुछ किया क्यों नहीं वो बाहर वेट क्यों कर रहा है विंग को बहुत ही अजीब लगा और विंग से रहा नहीं गया वो फाइनल उटका खड़ा हुआ एंड वो फाइनली रूम के बाहर गया दिन वो कोर्टियार से होके पहले से गेट तक गया एंड देखके ही विंग ने चिला कर कहा जो जीजीए एंड ये सुनती जीजीए ने एक बिग स्माइल किया जीजीए ने कहा अब से फिर से मिलकर अच्छा लगा वे गॉंग्जा विंग ने कहा आप तो नहीं यहाँ पर क्या कर रहे हैं क्योंकि विंग लास्ट उन दोनों को एक प्रविया था नहीं लग रहा था उन्हें देखके लग रहा था कि कोई अच्छी ख़बर ही होगी क्योंकि उन दोनों के फेस में स्माइल था एक रिलाक्शन था तभी जीजीए ने स्माइल करते हुए कहा तुम्हारे सी जीजीए ने तुम्हारी लेक लेटर भेज़ा है यह सुनते विंग का ब्रिथिंग जैसे रूखी गया था तभी जीजीए ने विंग के हाथों में कुछ पेपर्स दिया और कहा हमें पता नहीं था कि तुम कब वापस टाउन पर जाओगे एंड हमसे मिलोगे एंड इसलिए हम यहां पर आ गया है क्योंकि यह इंफिरमेशन कुछ sensitive है हमें लगा कि तुम्हें यह लिडर अभी क्या भी पहुशाना चाहिए यह सुनते ही विंग बिल्कुल excited हो गया वो सोच रहा था ऐसा क्या होगा जो इतना important होगा तभी विंग ने लिडर को open किया लिडर में दो ऐसे जीजे mention थे जिसकी उपर विंग का ध्यान सब से पहले गया एक nephew and दूसरा one month celebration यह लिखती विंग और भी excited हो गया उसने रिडर को ध्यान से पढ़ा रिडर में लिखा हुआ था कि विंग कैसा है सीजे यही hope कर रही है कि विंग ठीक हो and then सीजे ने एक बड़ा सा news reveal किया and वो यह है कि सीजे का एक baby boy हुआ है यह news परती विंग को बहुत अच्छा लगा उसका sweet loving sister का एक baby boy हुआ है इतने सालों से सीजे उसे baby के तरह treat किया करती थी and आज सीजे का खुद का एक baby है विंग को पहले से पता है कि सीजे को baby कितना पसंद है and अब सीजे एक mammy है विंग को तो बहुत happy feel हो रहा था उसका एक nephew हुआ है वो एक uncle है आज विंग extremely happy था then विंग ने बाखी letter पड़ा बाखी letter में लिखा हुआ था कि बहुत जल्दी सीजे के baby boy का one month celebration है तो विंग वहाँ पर invited है and सीजे चाहती है कि विंग वहाँ पर आए celebration में विंग ने उस लिटर को तीन से चार बार repeatedly पड़ा बलकि उससे ज़्यादा तो कम नहीं वो बार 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 लिटर को पड़ता ही रहा उसे बहुत ही खुशी feel हो रही थी उसे बहुत अच्छा लग रहा था उसे देखके जीजी एने एंड लियंग ने smile किया दिन जीजी एन लियंग पैलेस के अंदर नहीं गये एंड विंग ने भी उन्हें फोर्स नहीं किया वो समझ सकते थे कि वो दोने पैलेस के अंदर क्यों नहीं जा रहे हैं ये उन लोग के लिए तो रहसा uncomfortable होगा तो वो लोग पैलेस के ये बाहर ग्राश में बैठ गये एंड एक साथ खान गएगा वो डिरेक्ट सेगें कोर्टियाट में आ गया रैविडिस के पास वो उनके साथ खेलने लगा और उसने प्रिंस को सब कुछ बताया कि वो दोनों लेडिस कौन थी वो दोनों यहां पर क्यों आई थी एंड सीजे नों से इंवाइट किया है विंग ने कहा हैंग वा प्रिंस के वोईस में एक फॉननेस था विंग को बहुत है अच्छा लगा तो विंग ने और भी स्माइल किया वो सोच रहा था कि वो लिटिल बॉई कैसा दिखता होगा वो अभी क्या कर रहा होगा वो कितना छोटा होगा देन विंग सोच रहा था क्या उसे जाना चाहिए क्या अभी फिर से अपने फैमिले से मिलने का राइट टाइम आ गया है क्या उसे फाइनली अपने फैमिले से मिलना चाहिए उसे हिजरिट फिल हो रहा था उसे समझ में नहीं आ रहा था कि उसे क्या करना चाहिए क्या उसका अभी वहाँ पर जाना सेफ होगा या नहीं वो वो फ्रोंड हो गया दिन उसने कहा Hang Wang Jun, तुम्हें क्या लगता है? क्या मुझे वहाँ पर जाना चाहिए? पार्टी एटन करने के लिए? लंजा कुछ सरीन के लिए छुप थे, दिन लंजा ने कहा क्या तुम जाना चाहते हो? वे इन एक शाय किया और कहा मैं चाहता हूं मैं म सीं मिले हुए फिर से ढ़ने देखना चाहता है उससे अच्छे से पता है कि प्रिंस उसे यहाँ पर फॉर्स पूरी नहीं रख रहा है वह यहाँ पर अपने मर्जी से है अब स्टील वह अंदर बहुत ही कनफिूस da een उसे क्या करना चाहिए उसने expect भी नहीं किया था कि उसके लिए decision प्रिंस easily बना देगा प्रिंस ने कहा दिन तुम्हें जाना चाहिए ये सुनके wing shocked हो गया उसने कहा really? तुम्हें लगता है मुझे जाना चाहिए? I mean क्या तुम्हें लगता है कि ये safe होगा? प्रिंस ने कहा लगबक एक साल हो गया है तुम्हें यहाँ पर आये हुए अपने टाउन को छोड़ कर तो मुझे नहीं लगता कि आई भी तुम्हें कोई धून रहा होगा और अगर धून रहा भी होगा तो फिर कोई बात नहीं क्योंकि तुम तो वहाँ पर नहीं जा रहे हो ना लोटस पियर में तुम अपने बहन के पास जा रहे हो लान लिंग में अगर कोई डेंजर होता तो I don't think तुम्हारी बहन तुम्हें इन्वाइट करती ये सुनके विंग शॉक्ट हो गया लंजा प्रिंस ऐसे ही नहीं है वो प्रिंस होने का लायक भी है लंज ने कितना डीपली सोचा और डिजली डेशन भी बना लिया विंग तो बहुत हैपी हो गया दिन फिर से विंग के अंदर एक कंसर्ण आ गया उसने कहा और तुम ये बोलके वो प्रिंस के वाइन के उपर अपने हाथ को फेर आने लगा वो ही वाइन जो उसके हाथों में रैफ्ट था वो सोच रहा था जबसे वो पैलेस में आया है तब से ऐसा काई भी नहीं हुआ है कि वो पैलेस छोड़कर एक से ज़ाद दिन तक बाहर रहा हो अगर वो बाहर रहता भी है तो वस वो एक दिन के लिए होता है बट अगर वो सीजे के घर पे जाएगा तो लगबख एक हपते के लिए जाएगा तो एक हफते के लिए प्रिंस को छोड़ के रहाना प्रिंस को फीट ना कराना ये तो बहुत ही चिंता की बात है वीइंग ने कहा मैं एक हफते के लिए नहीं रहूँगा तो क्या तुम ठीक रहोगे I mean तुमें भूग तो नहीं लगेगी पूछ नहीं पाया तो प्रिंस ने कहा विंग मैं ठीक रहूंगा एंड वैसे भी से पहले भी मैं बहुत महिनों तक बीना फीट किये रहता था तो मुझे कोई प्रॉल्म नहीं होगी यह बोलने के बाद प्रिंस ने विंग के शॉलर को स्कुईस किया और कहा अगर तुम फिर से वापस आओगे तो मुझे कोई प्रॉल्म नहीं है यह सुन्दे विंग का हर्ट सॉफ्ट हो गया उसके फेस में एक स्माईल आ गया प्रिंस के वोईस में एक सॉफ्टनेस था उसके साथ साथ एक शॉर्ट डिस्परेशन भी था विंग ने प्रिंस से ये तो नहीं पूछा कि वो उन्हें मिस करेगा भी या नहीं बट विंग को एंसर मिल गया वो प्रिंस के एंसर समझ गया कि प्रिंस उसे मिस करेगा तो विंग को अंदर बहुत हैपी फिल हो रहा था उसने लंजा के वाइन को किस किया और कहा भला मैं तब वो प्रिंस को भी बहुत मिस्स करेगा तो उसके लिए वापस ना आना इंपॉसिबल है देन नेक्स कुछ दिनों में विंग न जाने के लिए पुरी तैयारी कर ली उसने अपने लिए नियू कपड़े खड़ीदा बहुत सरे चीज़े खड़ीदा तक कि उससे कोई प्र वहाँ पर पहुंच से उसे याद आया कि बो लास्ट पांच साल पहले लानलिंग आया था तब से लेकि आज तक लानलिंग बहुत ही चेंज हो गया है वो यही सोच रहा था तब ही कुछ डिसिपल्स आये जो वींग को उसके बहन की तरफ लेकी जाने लगे वो सोच रहा थ सच में सब कुछ कितना चेंज हो गया है उसे बिलिप नहीं हो रहा कि उसकी बेहन finally यहाँ पर रहती है जो उसका dream house था क्योंकि यहाँ पर जिन जिश्वन था और उसकी बेहन जिन जिश्वन से बहुत प्यार करती थी दुनिया में सब को पता है कि लानलिंग बहुत है रीच है एंट अब वो इनको आसपास का इंवर्मेंट भी अच्छा लग रहा था उसे ये देखके अच्छा लगा कि फैनलि उसकी बेहन एक अच्छा इंवर्मेंट में रहती है वो यहाँ पर कमफोटबल है वो सीज़े से मिलने के लिए मतलब जियंग जैंग और उसके पेरेंट्स उसे पता नहीं कि वो उन सबसे कैसे मिलेगा उन सबको कैसे फेस करेगा फैनलि वो सर्वेंट्स वींग को हौल पे लिका रहाया हौल पे बहुत सारे लोग थे उन सारे लोगों में से वींग अपने जीजे को ढूंड रहा था और फैनलि उसका नजर सीजे की उपर परा उसने देखा कि सीजे अकिली नहीं है सीजे के साथ जैंग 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 भी है ये देख कि वींग का हार्ट और भी सॉफ्ट हो गया क्योंकि बहुत टाइम बात वो अपने सिब्लिन्स को देख रहा था और तभी सीजे का नजर भी वींग की उपर परा और वींग को देखते ही सीजे ने एक वाम स्माइल किया जो वो हमेशा करती है इन फैक्ट सर्परेजिंगली जेंग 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 ने भी स्माइल किया उसके फेस में बहुत से एमोशन थे जिसे कि वो हैपी है और रिलिव भी है वींग को देखते ही वो दोनों वींग की तरफ आने लगे सबसे पहले जियंग चंग आ गया उसने विंग के पास आते ही विंग को bone crushing tightly hug किया एंड एक relief smile किया विंग को भी बहुत अच्छा लगा उसने भी जियंग चंग को tightly hug कर लिया एंड कुछ टाइम बात जैसी वो दोना अलग हुए जियंग चंग ने विंग के shoulder पे एक soft punch किया और कहा you idiot ये सुनके विंग ने smile किया सच में उसने अपने भाई को कितना miss किया है अपने शिठी को तभी वहाँ पर जियानियाली आई उसने भी विंग को tightly hug कर लिया विंग भी जियानियाली के बाहों में जैसे मेल्टी हो गया उन दोनों की आँखों में आशू था दिन फैनली वो दोनों भी अलग हुए सीजे ने जेनली कहा मेरे साथ आओ हमें बहुत बाते करना है विंग ने कहा जरूर दिन वो दोनों यानली के साथ अंदर चले गए उन दिनों ने एक साथ बहुत घंटे स्पेंट किया उन लोगों ने बाते किया अपने अपने स्टोरी शेयर किया विंग ने भी कहा कि उसने एक्च्वेली इतना इमसे क्या किया है वो पैलेस में कैसे सर्वाइब करता है वो कैसे हंटिंग करता है कितना adventure करता है जैंक चैन ने भी कहा कि ऐज़ा नियू सेक्लिटर उसका क्या-क्या duties है एंट यार्ली ने भी कहा कि वो यहाँ पर कितना happy है उन दिनों ने यह अपने-पने stories शेयर गया एक दूस्टे के साथ दिन फानली कुछ टाइम बात विंग अपने नेफ्यू से मिला जो कि बहुत क्यूट था विंग को चिलोइंस बहुत पसंद है वो उनसे खेलना और टीस करना पसंद करता है तो जैसे यानली ने जिल्लिंग को विंग के बाहों में दिया तब पहले विंग बहुत ही नर्वस ठा और भीजिंग इसे साथ खेलने लगा बस कुछी सेकर्ड में उन दोना का बहुत ही अच्छा बॉणनिंग भी हो गया था विंग को बहुत अच्छा लग रहा था वो बहुत ही हैपी था और यार्ली ने कुछ ऐसा कहा जिससे विंग और भी हैपी हो गया यानली ने कहा एक courtesy name सोचो विंग ने कहा courtesy name यानली ने कहा हाँ आचेंग ने कहा है कि आर लिंग का courtesy name तुम ही रखोगे ये सुनती ही जियंग चैंग का face rate हो गया embarrassment से दिन जियंग चैनर टीस करती हुए कहा अब अपने तलवार जैसे कोई अजीब नाम मत सोच ले न ये सुनक ये विंग हसने लगा एंड इन फैनली विंग ने जीन लिंग का courtesy name रखा जो था जीन रूलान जो कि सच में बहुत ही beautiful नेम था फैनली विनिंग हो गया and celebration शुरू हुआ बहुत सरे गेस्ट आने लगे उसके साथ साथ जीन एंड जीयंग फैमिलीज भी आए अंकिल जीयंग अफ्रनून में जल्दी ही आ गया है विंग के अंदर उनके लिए excitement तो था बट पूर नर्वस भी था फैनली सबसे मिलने के बाद अंकिल विंग के पास आए उन्होंने कहा आई ये बोलका अंकिल ने अपने हाथ को विंग के shoulder पे रखा उन्होंने कुछ कहा नहीं पर उनके बेटी के लिए जो कुछ भी किया वो वो कई भी नहीं भूल सकते विंग को बहुत अच्छा लगा इन फैक्ट मैरा मियूने भी विंग को appreciate किया उन्होंने कुछ कहा तो नहीं बट उनका कुछे सब दिख रहा था कि वो भी विंग के काम को appreciate करते हैं आज सच में विंग को बहुत अच्छा लग रहा था तेन बहुत सरे guests भी विंग के सथ मिलने के लिए आए उन्होंने विंग से बहुत सवπαल पूछा पाले संच के वारे में यह बताया क्योंकि वो पहले सब नहीं सकता थे बिख इंसर दे दिया सब्सेंब बात कि ने जन जिश्वन के साथ अच्छे से बात किया, उन दोनों के बीच में एक अच्छा conversation हुआ, जो की लगवग impossible था, Wing को रेलाइज हुआ कि अब जिन जिश्वान, थोरा बहुत tolerable and अच्छा इंसन बन चुका है, and होगा भी क्यों नहीं, उसके साथ CGA रहती है, तो ये CGA का ही good influence है, पूरा evening, celebration में ही बीद गया, then finally night में, Wing अपने room पे वापस चला गया, उसका stomach full था warm food से and expensive alcohol से, then finally वो अपने luxury room पे वापस चला गया, वो ने बेट पे जाकर लेट गया, वो सोच रहा था, कि आज का evening, आज का celebration उसके लिए बहुत ही wonderful था, उससे बहुत अच्छा लगा, thanks to Prince, जो उन्होंने Wing को encourage किया, यहाँ पर आने के लिए, Wing अपने उपर blanket wrap करके सो गया, बट यह blanket प्रिंस के वाइन जासा नहीं था, उसे प्रिंस के वाइन से जितना आराम मिलता है, वो आराम उसे यहाँ पर नहीं मिल रहा था, बट एनिवेज, यहाँ पर प्रिंस तो है नहीं, तो उसे यहाँ पर मैनेस तो करना ही होगा, तो उसने अपने आखे बंद किया, और वो ड्रीम देखने लगा, कि वो प्रिंस के बाहों में हैं, और वो गहरी निन्द में सो गया, सिलिबरिशन के नेक्स टे, जियंग चैंग और उसके पेरिंस कुछ टाइम के लिए रुके थे, तो यह वींग के लिए एक एडवन्टिस था, फैनली वो जियंग चैंग के साथ थोड़ा बहुत हैंक आउट कर पाएगा, तो जियंग चैंग और विंग पूरा दिन एक साथ थे, वो दोना ऐसे इदर उदर घूम रहे थे, मज़े कर रहे थे, उसे बहुत अच्छा लग रहा था, इतने टाइम बात वो अपने भाई के साथ हैंग आउट कर रहा था, ब्रिकल लोटा स्पियर की तरह, एंड देन, शाम होते ही, जियंग फैमिली बाँसी चले गए, विंग सोच रहा था, कि क्या उसी भी अपने घर के लिए अभी निकल जाना चाहिए, हालागि वो प्रिंस को बोल कर आया था, कि वो एक हपते के लिए जा रहा है, तो आयए भी उसके पास थोड़ा बहुत टाइम है, तो उसे क्या करना चाहिए, वो यही सोच रहा था, इससे पहले वोके रिजशनल ले पाता, उसके पास यानली आ गई, एंट यानली ने उसे और भी कुछ दिन रुखने के लिए इंसिस्ट किया, तो विंग भी मान गया, क्योंकि अगर वो यहाँ पर कुछ दिन और रुकेगा, तो वो यानली के साथ थोड़ा टाइम और भी स्पेंट कर पाएगा, उससे और भी अच्छा लएगा, क्योंकि वो बहुत टाइम बात यानली से मिल रहा है, तो वो भी आसानी से मान गया, तो उसके नेक्स डेस, उसका बहुत ही अच्छा गया, इन दिनों में वो अपने बेहन, अपने नेप्यू के साथ, बहुत टाइम स्पेंट किया, उस तर उने बेहन के लाइफ के और रहे हैं, बहुत कुछ जाना, उसे बहुत ही हैपी फिल हो रहा था, कि यानली इतने अच्छी पोजिशन में है, उसका इतना अच्छा हस्बेंट है, जो उसे बहुत ही अच्छी से ट्रीट करता है, जैसे कि यानली डिसर्फ करती है, विंग ज़्यादा टाइम अपने बेहन, और नेफिय के साथ इस पेंट करता था, और बागी टाइम वो इदर उदर घूमता था, कैप टावर में, आज शाम को डिनर के बाद, वो ऐसे ही बाहर घूम रहा था, गार्डेन में, उसे रियाराइज हो रहा था, कि उसे पता दो था, वो उसके प्रेजिंस को मिस कर रहा है, उसके टच को मिस कर रहा है, उसके वामनिस को मिस कर रहा है, वो यही सोचती हुए, ऐसे गार्डेन में घूम रहा था, तब उसने देखा कि गार्डेन के एक बेंच पे, यानली अकेली बैठी हुई है, तो इसने दूर से यानली को रीट किया तो यानली ने उसे अपने पास बुलाया तो विंग भी यानली के पास जाकर बैट गया यानली ने कहा आलिंग अभी सो रहा है इसलिए मैं फ्रेश एर लेने के लिए यहाँ पर आकर बैट गई विंग न नोट किया इनफेक्ट वीन ने पूछा तक नहीं था बड़ फिर भी यानली ने बताया अभी रात हो चुकी थी आस्मान में तारे एंट चांथ साफ दिख रहे थे वो दुने ऐसे सैलेंडली बैठी हुए थे एंट आस्मान को देख रहे थे वीन बैठे बैठे प्रिंस के बारे में यह सोच रहा था दिन कुछ ताइम बात यानली ने अपने बेटे के बारे में बात करना शुरू किया तो वीन को लगा कि वो डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा बड़ा से नहीं हुआ वो यानली के बात को सुनतो रहा था बड़ उसके दिमाग में सिर्फ लंजे के बात ही घुम रहा था वो सोच रहा था कि वो लंजे और कितना मिस्स कर रहा है वो सोच रहा था कि उसके मन में जो feeling है लंजा के लिए वो क्या feeling है वो उसे भी नहीं पता, वो confused है वो नहीं जानता कि वो ये confusion कैसे दूर करेगा एंते वो से याद आया कि उसके सामने जो इंसान बैटा है सिर्फ वो ही उसे समझ सकती है शायद वो ही उसका confusion दूर भी कर सकती है तो उसने कहा, CGA CGA ने कहा, बोलो आशियान वो इंगने जी जेली कहा आपको, आपको कैसे realize हुआ कि आप जीन गॉंग्जा के साथ शादी करना चाहते हैं ये सुनकी यानली ने एक soft smile किया वो surprise थी, उन्होंने कहा आशियान, तुमने आज़ने से ये question क्यों पूछा? ये बोल कि यानली ने वो इंग के हाथ को पकड़ा और soft smile करते हुए कहा क्या तुम्हारे life में कोई special है? ये सुनते वो इंग का face ते से rate हो गया वो शायद भूल चुका था कि यानली उसे rate कर सकती है सबसे ज़्यादा वो ही उसे समझती है तो of course विंग के question से यानली समझ गई थी तो विंग ने childish पाउट करते हुए कहा CGA CGA ने हसते हुए कहा ठीक है ठीक है Well I think मुझे history बोलने की जरूरत नहीं है राइट? विंग ने नोट किया उसे पता है कि यानली किस बारें बात कर रहा है विंग जानता है कि बचपन से यानली और जिश्वन का शादी तैह हो गया था क्योंकि मैडम यू और मैडम जीन बहुत ही अच्छे दोस्त है और देन जब वो लोग टिनेजर थे तब उनका लिश्वन अच्छा नहीं था जीश्वन ने यानली को बहुत इंसल्ट किया था जिसके बाएसे विंग जीश्वन को पसंद भी नहीं करता था और देन ये शादी आलमोस्ट टूड ही गया था देन तीन सालों तक बोदोने दूसरे को अवरिडी करते रहे और देन लान लिंग में एक बार एक कमप्रिशन हुआ और देन उस दिन से उनका लिश्वन फिश से स्टार्ट हुआ और देन इंगेजमेंट हुआ और देन शादी यानली ने जेंटली कहा सब कुछ होने के बाद जीश्वन ने मुझसे बात करने के लिए बहुत कुशिश किया बड़ मैंने उसे तब से बात करना शुरू किया जब उसने मुझसे प्रॉपर माफी मांगी देन मैं उससे बात तो करता था बड़ डिस्टेंस बनाये रखता था बहुत ही कम बात करते थे हम दिन बहुत मईने बाद हम दुनोंने प्रपर बात करना शुरू किया बर उसने कई भी हार नहीं माना वो कंडिनू ट्राइ करता रहा हम जब भी मिलते थे वो मेरे साथ गार्डेन में व्यक्क करने के लिए जाता था वो हमेशा मुझे मेरे life के बारे में मेरे interest के बारे में question किया करता था मुझसे बात करते वक्द बहुत ही nervous and awkward feel करता था बर फिरी वो कोशिश करता रहा एंदेन मुझसे रहा नहीं गया एंदेन मैं finally समझ गया कि वो अच्छा इनसान है देन एक साल के लिए हम सिर्फ बाते ही करते रहे उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं एंदेन तुम्हें तो पता ही है कि हमारा शादे अलरी fix हो चुका था तो वो मुझसे पूछता था बहुत बार कि मैं सच मुझसे शादी करना चाहता हूँ या नहीं मैं तब sure नहीं था मैं उसे कहती थी कि मैं sure नहीं हूँ बर still वो बुड़ा behave नहीं करता था वो मुझे हमेशा respect and sweetly treat भी करता था दिन जब मुझे लगा कि उसका feeling, उसकी बाते उसका behavior genuine है तब मैंने मां से कहा कि शादी की तैयारी किया जाए मैं साधी के लिए prepared हूँ and then हो गया शादी क्या तुम्हें तुम्हारा answer मिल गया है wing front हो गया technically यही answer था but wing कुछ और सुनना चाता था wing का question का answer यह नहीं था शायद उसने question ही गलत किया है wing के face देखके यानली समझ गई यानली ने कहा क्या तुम मुझसे कुछ और पूछना चाते हो wing कुछ टाइम के लिए चुप था देन उसने कहा I think मैं आपसे यह पूछना चाता था कि आपको कब पता चाला क्या आप उससे प्यार करते हैं यह सुनके यानली कुछ टाइम के लिए silent थी देनों ने अपने हेट को शेक किया और स्माइल किया और कहा आशियान क्या तुम यह सब प्रिंस के लिए पूछ रहे हो और यह सुनती ही विंग का पूरा फेस वाम हो गया फिर से यानली उसे समझ गई उसने अपने फेसो शुपानी की बहुत कुछिश किया पर वो शुपा नहीं पाया उसने बलश करते हुए कहा आपको कैसे पता यानली ने softly स्माइल किया और कहा मुझे डाउट हो रहा था क्योंकि जब भी तुम उसके बारे में बात करते हो तुमारा एक्स्प्रेशन तुमारा आइस बिल्कुल चेंज हो जाता है तुमारा भी ग्लो करते हो तुमारा आइस और भी ब्राइट हो जाता है ये सुनते ही विंग शॉक्ट हो गया उसे पता भी नहीं था कि वो ऐसा बियेव करता है वो ये अम्बरेश से फिल कर रहा था बड़ उसे ये देखके अच्छा लगा कि इसका मतब उसका फिलिंग प्रिंस के लिए रियल है वो डिलूशन में नहीं है अगर उसके फेस में फिलिंग दिखता है देन ये रियल है ये सुस्तिवे विंग को डिलिफ फिल हो रहा था ये लिन नहीं इंकरेश करते हुए कहा मुझे उसके बारे में थोड़ा बताओ मैं जानना चाहूंगा कि वो कैसा इंसान है जिसने मेरे भाई का दिल जीता है ये सुनते विंग का फेस और भी होट हो गया फैनल उसने गिव अफ कर दिया एंदेन उसने प्रिंस के बारे बात करना शुरू किया उसने कहा कि प्रिंस का एक्चुल नाम लांग वांग जी है वो मोस्ट पावाफुल क्लैन के सिकेंड प्रिंस थे वो एक बहुती पावाफुल कल्टिवेटर थे एंदेन एक दिन जुली जींग आ गया एंद उनने कर्स दे दिया उसके बाद उनके फैमिली कहीं और मुव कर गए एंद वो वहाँ पर अकेले पर गए उसने ये भी कहा कि प्रिंस गुचिन भी प्ले किया करते थे एंद पैलेस में रैबिर्स भी हैं जो सेंचुरिस से रह रहे हैं प्रिंस के साथ एंद प्रिंस उनने प्रोडेक्ट भी करता है उसने कहा कि प्रिंस कितने जेंटल, कुईट एंड स्वीट है उनके बादे में भाइंस के इलावा कुछ भी नहीं है बड़ बो बहुत ही अच्छे इंसान है जब भी विंग को कमफर्ट की जरूरत होता है जब भी विंग अपसेट होता है प्रिंस विंग को हग करने की कोशिश करते हैं और कमफर्ट करने की कोशिश करते हैं विंग ने ये भी कहा कि जब वो कुछ अपते पहले इंजियोड हो गया था तब कैसे प्रिंस ने उनका खयार रखा था कैसे प्रिंस ने उसे बचाया था देन उनलोग ने स्नोब्ल फाइट किया देमी प्रिंस उसके लिए करता है याんなली ने कहा देन लांगवांग जो तो बहुत ही अच्छी इंसान है वो तुम्हारा बहुत क्यार करता है सरली किसी और के मूह से लंजा का नाम सुनके विंग को बहुत ही ओकुर्ट लगा बट हाँ, सीजे से ही कह रही है तो उसने कहा हाँ, वो करता है ये बोलते हैं विंग का आँखों में आशुआ गया बट उसने अपने को कर्ण्शोल किया, उसने कहा मैं उसे अपने इनर्जी देता हूँ जिसके वाएसे वो स्ट्रॉंग होता है एन एवरी डेप और भी स्ट्रॉंग होता है विंग ने ये नहीं कहा कि वो प्रिंस को इनर्जी कैसे देता है क्योंकि सीजे को बोसब बोलना बहुत ही इंबेरेसिंग होगा विंग ने कहा वो जितना स्ट्रॉंग होता है वो मेरे लिए उतना ही ज़ता काम भी करते है ये देखके मेरा भी मन करता है कि मैं भी उनके लिए कुछ करूँ उसके साथ रहना मुझे अच्छा लगता है इस से वहले मुझे ऐसा फिल कई भी नहीं हुआ है तो ये बन लगवात विंग चुप हो गया यानली ने कुछ टाइम बात कहा तो तुम यही सोच रहे हो कि उसके लिए तुमारा फिलिंग प्यार है या नहीं सरेली विंग का फेस वाम हो गया उसने नोट किया उससे बता है कि वो यह सब बाते किसे और गया साथ शेयर नहीं कर सकता सिवाई यानली के क्योंकि यानली से शेयर करना सेफ है यानली जज नहीं करेगी यानली उसे समझती है यानली ने कहा वेल मुझे तुम्हें कुछ सवाल करने दो ठीक है किया तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम उससे किसी भी बारें बात कर सकते हो और वो हमेशा तुम्हें सुनने के लिए रेडी है विंग ने कहा हाँ यह बोलकर विंग ने स्माइल किया क्योंकि यह बात सच है चाहिए विंग कितना भी बगवास किऊ ना करे प्रिंस कई भी एनोई नहीं होते वो कई भी परिशान नहीं होते बलकि वो हमेशा विंग को सुनते है यालनी ने पूछा क्या तुमने कई भी अपने अन प्रिंस के फ्यूचर के बारें इमेजिन किया है विंग ने कहा, हाँ, बहुत, बहुत बार एक्चियली ये बोलके विंग सोच रहा था, कि उसे भी पता नहीं कि उसने कितने बार उन दोनों के फीचर के बारे में सोचा है कितने बार उनका फीचर इमेजिन किया है कि वो हमेशा प्रिंस के साथ पैलेस में ही रहेगा वो दोने एक साथ रहेंगे उसके पास कुछ भी करने का फ्रीटम होगा वो बहुत हंटिंग करेगा, इस्पोर करेगा and then every night, सोते वक्त प्रिंस अपने वाइन्स उसके उपर रैप करके रखेंगे यानली ने कहा and जब तुम प्रिंस के पास वापस जाते हो क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम घर पे जा रहे हो क्या तुम्हें घर जैसा फील होता है ये सुनती विंग के पूरे वड़ में गुज़ामस आ गए क्योंकि उसे एक्जैक्ली यही लगता है जब भी वो हंटिंग कर गई या फिर टाउन से पैलस में वापस जाता है उसे लगता है कि वो प्रिंस के पास जा रहा है उसके घर पे प्रिंस उसके लिए उसका घर है उसे पैलेस में रहना इसलिए अच्छा नहीं लगता क्योंकि वो उसका घर बन चुका है उसका अदल बन चुका है उसे इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि वहाँ पर प्रिंस रहते है उसे प्रिंस के साथ रहना अच्छा लगता है उसके लिए प्रिंस ही घर बन चुके है उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो पैलेस हो या फिर कोई और जगा जब तक उसके साथ प्रिंस है तब तक उसके साथ उसका घर भी है उसे बहुत अच्छा लगता है जब वो पलेस में लोटता है एंद प्रिंस का भाइंस उसे वेलकम करता है उसके हातों में कैजुळी रैप भी कर लेता है प्रिंस उसे अपनी बूटिफुल वाइस से ग्रीट करता है वेलकम करता है उसके लिए warm meal प्रिपेर करके लगता है and then रात को प्रिंस उसे टज भी करते है and उइंग का सारा plead सारा demand पूरी करते है उसने कहा हाँ, ऐसा लगता है ये बोलते है शेलनली उइंग का बहुत मन कर रहा था कि वो अभी कभी प्रिंस के पास बापास चला जाए वो प्रिंस को और भी ज़्यादा मिस कर रहा था ये बात सच है, वो प्यार करता है वो literally इतने टाइम से confused था बट अब ये बोलने से लगता है कि हाँ वो तो प्यार करता है इनमें confusion की किया बात है वो confused जी क्यों था क्योंकि वो सच में उससे प्यार करता है ये लिके बोलने के वज़े से उसके लिए ये जिस एकसर्ट करना और भी easy हो गया उसने finally एकसर्ट कर लिया कि हाँ वो लंजे से प्यार करता है तो वो इंक कुछ टाइम के लिए चुप था वो सोच रहा था उसने के भी सोचे भी नहीं था कि वो एक दिन के लिए से प्यार करेगा जब वो टीनेजर था उससे लगता था कि उससे जो भी मिलेगा वो उससे प्यार कर बैठेगा दिन जब वो एडल्ट हुआ उसके ओपर responsibilities आया वो प्यार के बारे में भूली गया उसके ओपर बहुत से responsibilities थे उससे लगता था कि उसके लिए friends and family ही enough है शादी प्यार ये सब उसके लिए नहीं है बट अब अब वो प्रिंस से मिल चुका है अव विंग समझ पा रहा था कि CGA जीनेश्वन के लिए इतना इगर क्यों होती थी क्योंकि प्यार ऐसी होता है सरे लिए विंग के आईस में बहुत सरी emotions आ गया तब ही यारली ने पूछा तो तुम दोनों का plan क्या है I mean क्या प्रिंस का curse तोरा जा सकता है क्या वो फिर से human बन सकता है एंड ये सुनते ही वो इंग का दिल फिर से तूट गया उसके आँखों में आसु आ गया वो इतने दाइम से इस topic को आवट करने की कोशिश कर रहा था वो ये सब भूलने की कोशिश कर रहा था बट इन दी एंट वो ये भूल नहीं पाया उसके सामने ये topic आ ही गया क्योंकि ये reality है तो ये आना ही था ये question सुनते ही वो इंग का expression बिल कोई change हो गया ये देखके यानली समझ गई कि उसने गलत question किया है उनके face में guilty आ गया उनका smile गायब हो गया विंग ने कहा प्रिंस को हुरेजिंग के जातर बाते याद नहीं है बड़ों ने इतना याद है कि ये कर्स तोरा जा सकता है एक डोड है जो कि अभी open हो चुका है अगर मैं उसके अंदर चला गया तो शायद मैं उसके कर्स से free कर सकूँगा और जैसी ये कर्स टूड जाएगा उनका soul free हो जाएगा और वो इस दुनिया छोड़के चले जाएगे ये बोलके उविंग आगे कुछ भी नहीं बोल पाया वो ये नहीं बोल पाया कि कर्स तोटने के बाद प्रिंस अपनी लवर के पास पहुँच जाएगे क्योंकि अगर वो ये बोलता तो उसे बाकि सब भी explain करना पड़ता प्रिंस के लव स्टोरी के बारे में और वो ये अभी नहीं करना चाहता क्योंकि उसका दिल अल्रोड़ी तूट रहा था वो अपना को और पे नहीं दे सकता उसकी ये बाते सुनके यानली के भी जैसे तूटी गया उसने कहा आशियान I'm really sorry ये बोल कि यानली विंग के सिर पे अपने हाथ को फैर रहने लगा वो दोनों कुछ टाइम के लिए चुप थे दिन यानली ने कहा वेल एटलिस सब कुछ सुनके ये लगता है कि तुम दोनों अभी बहुत हैपी हो विंग ने softly कहा हाँ हम है ये बोलते हो विंग सोच रहा था कि उसका बहुत मन था कि एक बार वो प्रिंस को किस करेगा प्रिंस उसे किस करेंगे पर जैसे उसे फ्यूचर के बारे पता चला उसका ये होप तूट चुका है ऐसा काई भी नहीं हो पाएगा वो यही सोच रहा था तब याली ने कहा दिन तुम किस वज़े से परिशान हो विंग ने एक slow and tired breath लिया उसे पता है कि याली सही कह रही है वो सोच रहा था कि अभी बुए और प्रिंस जैसे है वो दोनों वैसी हैपी है विंग के लिए ऐसे कोई compressor ही नहीं है कि उसे प्रिंस का human form देखना ही पड़ेगा उसे किस करना ही पड़ेगा प्रिंस को खोने से अच्छा कि वो दोनों ऐसी ही रहे बट विंग ने कहा अब सही कह रहे हो मैं उसके साथ ऐसे हैपी हूँ बट यारली ने कहा बट विंग ने एक डीप बिट लिय और कहा बट ये मेरा सिल्फिस बियेवियर नहीं हो रहा आई मिन वो सेंचुरिस से जिन्दा है उसने बहुत कुछ जेला है उसने अपने आँखों के सामने अपने क्लोस परसंस को इस दुनिया छोड़के चल जाते हुए देखा है उनका डेथ देखा है और सब कुछ अकेला जेला है तो बस मेरे हैपीनिस के लिए उसे जबर्दस से जिन्दा रखना ये मेरा सिल्फिस बीए बियर नहीं होगा वो ये बोलतो रहा था बर वो यानली के गेस को आवारिडी कर रहा था क्योंकि उसे पता है कि यसी वो यानली के तरफ देखेगा वो रो देगा कुछ टाइम बात यानली ने कहा कभी कभी प्यार सिल्फिश होता है यानली के वाइस में एक हेलफलेसनस था जो विंग समझ पा रहा था यानली ने कहा बट तुमनों उसके साथ सिर्फ एक ही एर स्पेंट किया है तो आफ़कोर्स तुमसे छोड़ने के लिए अभी रेडी नहीं हो एंड किसको पता शायद वो भी तुमने के लिए भी रेडी नहीं है एंड ये नॉर्मल है कि तुम उनके साथ और भी टाइम स्पेंट करना चाहते हो विंग ने कहा बट बट मेरे मरने के बाद क्या होगा ये सुनकि यानली ने एक शैट शाई किया उन्होंने कहा आशीयन तुम ऐसा नहीं कहना चाहिए यानली के वोईस में एक फियर था क्योंकि विंग के लिडर्स आने से पहले यानली को लगता था कि विंग अभी इस दुनिया में नहीं रहा जब उनके पस विंग के लिडर्स आया उन्हें पता चला कि وिंग जिन्दा है एंज अब विंग उनके सामने है है अब विंग उनके सामने ही उसके मरने की बात किह रहा है तो आफ कोर्स उनके ले ये सुनना painful है एंड ये विंग समझ सकता है बच विंग का लॉजिक भी serious है विंग ने कहा नहीं बट ये क्वेस्टिन सिरियस क्वेस्टिन है वो इमोर्टल हो सकता है बट मैं नहीं मैं एक नॉर्मल इनसान हूँ एक दिन ना एक दिन मेरा भी डेथ होगा ही एंड दिन वो फिर से अकेला पर जाएगा ये वोलते हैं विंग सोच रहा था कि उसके जाने के बाद प्रिंस फिर से अकेले पर जाएगे हमेशा के लिए उन्हें फिर से जिंदा रने के लिए स्ट्रेंजर्स से फीट करना होगा या तो स्ट्रेंजर्स से या फिर जंगल के ट्रीस से और टुइंग को पता है कि प्रिंस को ये दोनों चीज़े ही पसंद नहीं है हाला कि अगर प्रिंस चाते तो वो पुरे फोरिस्ट के एनरजी एबसर्फ कर सकते थे और हमेशा के लिए स्ट्रॉंग हो सकते थे बर प्रिंस ऐसा नहीं करते वो गये भी अपने लिए किसी लाइफ को फोर्स नहीं कर सकते चाहिए वो ट्री हो या फिर इनसान वो गये भी अपने लिए एक फोरिस्ट को खतम नहीं कर सकते इसलिए प्रिंस जब भी फीट नहीं कर पाते वो ऐसे ही वीक एंड हाफ जिन्दा होके पैलेस के अंदर ही रह जाते हैं वो कहीं भी अपने फूट के लिए किसी को परेशान नहीं करते तो विंग के डेस के बाद शायद प्रिंस भी ऐसा ही करेंगे उन्हें ऐसा ही जीना पड़ेगा वो फिर से अकेले पढ़ जाएंगे तो विंग सच में चाता है कि प्रिंस ये सब ना जहिले उन्हें फिर से ये सब ना जहिलना पड़े विंग चाता है कि प्रिंस को अपना लाइफ वापस मिल जाए उन्हें मुक्ती मिल जाए विंग ने कहा सबसे वर्स्ट बात ये है कि मुझे पता नहीं कि मीरा डेथ कब होगा शायद मैं ओल्ड हो जाओंगा शायद मैं और भी 60 साल जिन्दा रहूंगा या फिर यह भी तो हो सकता है कि मेरा डेथ कल ही हो जाए चलो हम ये भी मान लेते हैं कि मैं निकस्ट एक सल तक जिन्दा रहूंगा या फिर पांच साल तक या फिर दर्स साल तक एंड उसके बीच में मुझे उसे फ्री करना ही होगा मैं यह नहीं कहा रहा कि मेरा डेथ बहुत जल्दी हो जाएगा बट हो भी तो सकता है ना कुछ भी हो सकता है हम फ्यूचर तो नहीं बदा सकते ना एंड अगर में कर्स तोरे भी नहीं ऐसी मर गया दे नेक्स्ट हंडेट इयर्स में शायद ऐसा कोई भी नहीं होगा जो उसकर्स तोरने के लिए उसके पास आएगा और मुझे सच में नहीं लगता कि मेरे मरने के बाद कोई उस पैलेस में जाएगा और उसे फ्री करेगा ऐसा कोई भी नहीं करने वाला ये सुनकी यानली कुछ टैंग के लिए बिल्कुल चुप थी उनके पास भी कोई एंसर नहीं था क्योंकि विंग जो कुछ भी कह रहा है वो बिल्कुल सही है सच है उसमें लॉजीक है सच्चाई है विंग ने कहा ये पता है कि वो सेंचुरिस से जिन्दा है और मुझे पता है कि मैं उसे फ्री भी कर सकता हूँ और फ्री करने का रास्ता भी खुल चुका है बर स्टिल मैं उसे फॉर्सफुली जिन्दा रख रहा हूँ इस life में stuck करके रख रहा हूँ उसे free नहीं कर रहा हर रोज मुझे यही feel होता है यह बोलके wing सोच रहा था कि यह बत तो सच है third door open हो चुका है अगर उसने decide कर लिया कि वो प्रिंस को free करेगा तो वो अभी गभी free कर सकता है पर वो जान बुझ कैसा नहीं कर रहा वो जान बुझ के प्रिंस को इस दुनिया में stuck करके रख रहा है everyday वो यही कर रहा है उसे पता है कि वो यह ठीक नहीं कर रहा पर still वो यह ऐसा कर रहा है वो इतना selfish है कि वो अपने enjoyment के लिए प्रिंस को प्रिख नहीं कर रहा और उन्होंने कांटिनूट ट्रैप्ट करके रख रहा है विंग को हर रोस बहुत ही गिल्टी फिल होता है बर स्टिल वो कुछ भी नहीं कर रहा उन दोनों के बीच में एक लॉंग साइलन्स था देन याली ने कहा क्या तुमने इसके बारे में प्रिंस क एक लूग दिया उन्होंने कहा क्या उन्होंने तुमसे कर्स ब्रेक करने के लिए कहा है यह सुन के विंग और भी शॉक्ट हो गया उसे रेलाइज हुआ कि प्रिंजन सा कुछ भी नहीं कहा है तो उसने कहा नहीं उसने नहीं कहा है यह सुन के आली ने एक सॉफ्ट स्माइल कि अपने हेट को शेक किया उन्होंने वींग के हाथों को पकड़ा और कहा आशियान मैं तुम्हें सबसे जादा जानता हूँ मैं जानती हूँ कि तुम दूसरों के हैपिनिस के लिए अपने हैपिनिस को सैक्रिफाइस कर देते हो अगर तुम मेरे लिए भी ऐसा नहीं करते तो आज मैं पता नहीं कहां पर होती यानली के बात है हेवी के साथ साथ सिंसिर भी था यानली ने विए इंक के हाथों को स्कुईस की और कहा बट मुझे लगता है कि तुम्हें इस बारे में लांग गॉंगस के साथ डिसकस करना चाहिए अगर उन्होंने तुम्हें करस एन शायद वो ऐसी तुम्हेरे साथ रहना चाहते हैं हमेशा के लिए ये सब बाते विंग के मन में एक होब जगा रहा था उसने अच्छली ये सोचा नहीं था कि वो इस बारे में प्रिंस के साथ बात करेगा विंग के लिए ये कर्स तोड़ना एक कमपलसरी चॉइस था क्योंकि प्रिंस ने बहुत छेला है उन्होंने बहुत कुछ खोया है बहुत सर्वाइब किया है इतने सालों से और उन्होंने फिर से यहाँ पर स्टक करके रखना एक बार्डन होगा क्रूइल्टी होगा प्रिंस भी हैपिनेस एंट मुकती डिजर्व करते हैं बट अब यानली के बादे सुनके विंग और ऐलाएज हो रहा था कि आफकोर्स प्रिंस ने विंग को थर्ड टोर पे जाने के लिए नहीं कहा था उसे कर्श तुरणे के लिए नहीं कहा था बट विंको सौंच में नहीं आ रहा था कि उसे क्या करना चाहिए उसके अंदर confusion, complications और भी बढ़ गया था इसके बारे में और भी सोचना होगा यानली ने कहा वेल, तुम जो भी recite करोगे, मैं तुम्हारे साथ हूँ एंद तुम्हें यहाँ पर मुझसे मिलने फिर से आना होगा एंद अगर तुम्हें लगा कि तुम अकेले हो तिन तुम यह भूलना मत कि तुम्हारा एक और घर भी है आचेंग तुम्हें बहुत मिस करता है वो तुमें कभी ये कहेगा तो नहीं पर मैं जानती हूँ वो तुमें बहुत मिस करता है अगर तुम्हारे लिए हमेशे विलकम्ट है अगर तुम यहाँ पर आओगे तो में तुम्हारा नेफ्यू हम दोनों ही बहुत हैपी होंगे ये सुनके विंग को बहुत अच्छा लगा उसके फेस में स्माईल आ गया प्रिंस को लेकर वो कोई रिजशन तो नहीं बना पाया पर उसे ये सुनके अच्छा लगा कि उसका घर अभी भी है उसके बास अभी भी ऐसा लोग है जिने वो अपने फैमिली कह सकता है तो विंग नोट किया दिन वो दोनों कुछ टाइम के लिए वहाँ पर ये ऐसे ही बैटे थे एन आसमान को देख रहे थे दिन बहुत टाइम बाद फैमिली जब उन दोनों को नीन दाया तब जाके वो दोनों अपने अपने रूम पे गए और सो गए दिन फैमिली दो दिन बाद विंग ने जीन ट्लैंड से अपना सुईबिया लिया एन फैमिली अपने सिस्टर उसके हजबेंट एंड उसके नेफियों को गुडवाई कहा एंट लाल निंग से निकल गया अपने प्रिंस के पास जाने के लिए इस वार उसके साथ उसका सूई बिया था तो उसे पता है कि अगर वो फ्लाई करके जाएगा तो वो बहुत ही जल्दी पहुँच जाएगा प्रिंस के पास शायद आज रात के पहले ही पहुँच जाएगा उसके अंदर बहुत सरे इमोशन्स थे वो बहुत ही एक्साइड़ेट था एंद थोड़ा सा नर्वस भी था उसने प्रिंस को बहुत मिस किया है इतना मिस किया है कि वो कहे भी नहीं सकता उसने अभी तह कोई डियेशन तो नहीं बनाया है प्रिंस को लेकर बट एनिवेस अगर वो प्रिंस से मिलेगा तब जा कि उसे अच्छा लगेगा इस वस्तुवे वो फ्लाई करने लगा अब वो लगबख पैलेस के पास की एक टाउन में पहुँच गया इस टाउन से पैलेस एक घंटे के दूरी में है विंग को भूग लगी थी तो उसने सुचा कि वो यहाँ पर ही खाना खाले तो उसने टाउन पे लैंट किया और वो एक फिंडर के पास जाकर खाना खाने लगा वो अल्मोस्ट खाना फिनिश करने ही वाला था तब ही किसी ने उसके कप्रे को खीचा उसने देखा कि उसके पास एक बच्चा ख़ड़ा है जो कि चार या फिर पांस साल का होगा उसे देखके विंग ने कहा लिडिल बड़ी क्या बात है विंग को लगा कि शायद वो बच्चा खाना चाहता है बट उस बच्चे ने कोई एंसर नहीं दिया वो विंग के कपरे को और भी खीचने लगा तो विंग को रेलाइस हुआ कि वो चाहता है कि विंग उसे फॉलो करे विंग ने कहा क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें फॉलो करूँ उस बच्चे ने नोट किया तो विंग ने वो ही किया वो helplessly उस बच्चे को follow करने लगा विंग को लगा कि शायद इस बच्चे का कोई दोस्त या फिर siblings या फिर parents hurt होगा या फिर बीमार होगा और उसे help चाहिए होगा क्योंकि हमेशा ही ऐसा होता है जादर बच्चे किसी cultivator को I mean जिसके पास तलवार होता है उसके पास जाता है और उन्हें help के लिए पूछता है तो विंग को लगा यही होगा तो वो भी उसे follow करने लगा देर विंग ने देखा कि वो बच्चा विंग को market place से दूर लेकर जा रहा है सुनसान जगा पर लेकर जा रहा है यह देखके विंग immediately alert भी हो गया उसे suspicious लग रहा था विंग ने देखा कि वो बच्चा उसे दो houses के बीच में एक narrow alleyway है वो उसे वहाँ पर लेकर जा रहा है तो विंग ने भी चुपचा उसे follow किया तब विंग ने देखा कि उस alleyway में एक man ऐसी floor पे पड़ा हुआ है दिवार पे lean ढोकर और वो विंग को उसके पास ही लेकर गया यह देखके विंग दोर को उस man के पास गया और उसके body को उसके pulse को चेक करने लगा यह देखने के लिए कि वो ठीक है या नहीं जिन्दा है या नहीं या फिर injured है या नहीं एंसरेंली उस man ने अपने आखे खुली इससे पहले विंग कुछ कर पाता उस man ने विंग की उपर एक तरिस्मान लगा दिया एन इमिडेटली विंग का body वहां के वहां ही freeze हो गया तरिस्मान के वज़े से विंग का पुड़ा body froze हो गया तो विंग का body move नहीं कर रहा था इनफेक्ट विंग कुछ बोल तक नहीं पा रहा था उसका तलवार भी वह खुड नहीं पा रहा था इससे पहले वह कुछ सोच पाता कि उससे आगे क्या करना चाहिए किसी sharp चीज ने उसके hate पे जोड़ से attack किया एन वो फ्लोड पे गिर गया उसका hate injured हो चुका था वो बेहोशोने ही वाला था तो वो उसने बहुत सहे लोगों का हसी सुना बेहोशोने से पहले उसनों उस boy की तरफ देखा उस boy के आखों से आसु निकल रहा था एन देन वींग का vision black हो गया एन वो बेहोशो हो गया hello everyone तो कैसा लगा आपको आज का part I think आज का part थोड़ा सा लंबा हो गया है anyways जरू बातान आपको कैसे लगा एन मिलते हैं नेक्स part में तब तक के लिए जार रिक्या स्टेसे बाई